तो बहुत टाइम के बाद जो है ना कब्र मिल गई है मुझे ढूंढने के बाद। तो सामने आप देख रहे हो ना, वही है Shahrukh khan के अब्बू और अम्मी की कब्र। उस सामने अब्बू की और उसके पीछे अम्मी की, तो वहीं। तो अभी जो है ना मैं आपको एक कब्र और दिखाता हूँ। देखिए, मैं नाम नहीं बताऊँगा आपको, कब्र के पास चल कर के दिखाता हूँ वो किसकी कब्र है। बहुत ही फेमस शख्सियत है वो भी, उनको भी सभी लोग जानते हैं, बिहार के हैं। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों अभी रिसेंटली जो है मुंबई गया था और मुंबई का जो सफ़र था बहुत ही अच्छा था, बहुत ही मज़ा आया मुंबई जा कर के। और फाइनली फाइनली जो है मैं दिल्ली आ चुका हूँ वापस। और मैं आज जिस जगह पर आया हूँ ना, जहाँ पर मैं अभी खड़ा हूँ, ये है दिल्ली गेट कब्रिस्तान। तो इस कब्रिस्तान के अंदर जो है ना शाहरुख भाई के अम्मी और शाहरुख भाई के जो अब्बू हैं उनकी कब्रें हैं। तो आज मैं आपको जो है ना वही दिखाने वाला हूँ और मेरी यहाँ पर आने की क्या वजह थी वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों आज का व्लॉग शुरू करते हैं और मैं आपको यहाँ का नज़ारा दिखाता हूँ, इस कब्रिस्तान का कैसा नज़ारा है। तो दोस्तों ये है दिल्ली गेट कब्रिस्तान, जो कि मेरे ख्याल से दिल्ली का सबसे बड़ा कब्रिस्तान है। यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत दूर दूर तक ये कब्रिस्तान बना हुआ है। बहुत सारी यहाँ पर कब्रें हैं और हर कब्र पर जो है यहाँ पर नेम प्लेट लगी हुई आपको मिल जाएगी। ये आप देख सकते हो, जितनी भी यहाँ पर कब्रें हैं लगभग सब पर जो है नेम प्लेट यहाँ पर लगी हुई है, लिखा हुआ है हर कब्र के बारे में। तो दोस्तों अभी अभी ना यहाँ पर एक जनाजा आया है। तो यहाँ के लोग बताते हैं कि ये कब्रिस्तान जो है ना इतना बड़ा है कि कोई एक दिन भी ऐसा नहीं जाता कि यहाँ पर जो है कोई लाश ना आए, कोई कोई यहाँ पर दफन ना हो। यानी कि अगर एक एवरेज मान लिया जाए तो यहाँ पर जो है ना डेली आठ से दस जो है कब्रें खुदती हैं, आठ से दस लोग जो है रोज़ यहाँ पर दफन होते हैं। और अभी हम चल रहे हैं मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब की कब्र के पास, जो कि भारत के सबसे कम उम्र के स्वतंत्रता सेनानी थे। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि शाहरुख भाई जो है अक्सर इंटरव्यू वगैरह में बताते भी हैं, वो अपने फ़ादर के बारे में एक चीज़ बोलते हैं कि वो उनके फ़ादर जो है बहुत गरीब थे, कोई ज़्यादा पैसे वाले नहीं थे। जो शाहरुख भाई की जो फैमिली थी, जो फैमिली बैकग्राउंड था वो इतना अच्छा नहीं था, बहुत पुअर फैमिली से थे। लेकिन आज शाहरुख भाई क्या है वो किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, सारी दुनिया के लोग उनको जानते हैं। और मैं एक चीज़ बताऊँ, अगर हिंदुस्तान में कोई दो सबसे फेमस लोग हैं तो वो शाहरुख भाई और सलमान भाई हैं। इनसे ज़्यादा हिंदुस्तान में आज के टाइम में कोई फेमस नहीं है। ये ये चीज़ मैंने खुद जो है मन्नत के बाहर जब मैं खड़ा था मैंने उस टाइम पर देखी थी, क्योंकि लाखों लोग जो है उनके एक हाई हेलो के लिए खड़े थे वहाँ पर। तो ये चीज़ है। बाकी जब शाहरुख भाई के फादर का इंतकाल हुआ था मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब का, तो उस समय जो है शाहरुख भाई पंद्रह साल के थे और उनकी एक बहन थी शहनाज़। यहाँ पर जो है ना दोस्तों कब्रें ना बिल्कुल मिली मिली है और देखिए स्पेस है ना बिल्कुल भी नहीं है। मैं सोच रहा था जूते पीछे उतार दूँ, लेकिन बहुत लंबा है तो इसलिए पहन के आ गया अंदर। ये देखिए यहाँ का नज़ारा, कब्रें कब्रें आपको नज़र आएंगी, बिल्कुल मिली मिली है यहाँ पर कब्रें। तो बहुत टाइम के बाद जो है ना कब्र मिल गई है मुझे ढूंढने के बाद। तो सामने आप देख रहे हो ना वही है Shahrukh khan के अब्बू और अम्मी की कब्र। उस सामने अब्बू की और उसके पीछे अम्मी की, तो वहीं अभी मैं चलता हूँ ऊपर।
ये आप देख सकते हो यही है शाहरुख भाई के वालिद मीर ताज मोहम्मद साहब की कब्र। और यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी नेम प्लेट उनके बारे में लिखी हुई है यहाँ पर, मीर ताज मोहम्मद वालिद मीर जान मोहम्मद ख़ान। क्योंकि Shahrukh khan के जो अब्बू थे उनका नाम था मीर ताज मोहम्मद ख़ान और जो उनके ग्रैंडफादर थे उनका नाम था मीर जान मोहम्मद ख़ान। और यहाँ पर वो उसके बारे में सारा लिखा हुआ है। इनका Shahrukh khan के जो वालिद थे, जो Shahrukh khan के अब्बू थे, उनका जन्म जो है नाइनटीन ट्वेंटी सेवन, उन्नीस सौ सत्ताईस में पेशावर में हुआ था और वो उसके कुछ टाइम के बाद जो है दिल्ली आ गए थे। मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब के बारे में एक बात कही जाती है कि ये जो है ना भारत के सबसे कम उम्र के स्वतंत्रता सेनानी थे, क्योंकि जब नाइनटीन फोर्टी टू, उन्नीस सौ बयालीस में कांग्रेस का अंग्रेज़ों भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था ना, तो उसमें जो है ना ये जेल गए थे और उन्होंने उस आंदोलन में भाग लिया था। ये जो है भारत के सबसे कम उम्र के स्वतंत्रता सेनानी है मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब, Shahrukh khan, बॉलीवुड एक्टर Shahrukh khan के अब्बू। और दोस्तों मेरा यहाँ पर आने का मकसद ये था ना कि Shahrukh khan के बारे में आ, बहुत सारी बातें लोग बोलते हैं जो बाइकआउट गैंग है। अभी रिसेंटली जो है पठान मूवी आई थी, आ, वैसे तो मूवी जो है सुपर डुपर ब्लॉकबस्टर हिट हुई है। जो बाइकआउट गैंग थी उसके ऊपर एक थप्पड़ पड़ा है ज़ोरदार, लेकिन लोगों ने जो है ना उनके बारे में ऐसी ऐसी बातें बोली हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता, बातें बोलते हैं। तो ये ऐसा कुछ है बैकग्राउंड है Shahrukh khan का, आ, जो उनकी फैमिली है वो स्वतंत्रता सेनानी से ताल्लुक़ रखते हैं। और तो बहरहाल जो है उनका इंतकाल जो है नाइनटीन एट्टी वन, उन्नीस सौ इक्यासी में जो है मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब का इंतकाल हो गया था और उसके दस साल के बाद ही जो है Shahrukh khan की जो अम्मी थी उनका भी इंतकाल हो गया था। और ये कब तो ये आप देख सकते हो यही है मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब की कब्र और इसमें यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है। और यहाँ पर जो लिखा हुआ है नाइनटीन सितंबर उन्नीस सौ अस्सी लिखा हुआ है उनकी जब इंतकाल हुआ था, लेकिन मैंने गूगल वगैरह पर देखा था तो वहाँ पर जो है उन्नीस सौ इक्यासी लिखा हुआ था, तो शायद कुछ मिसमैच हो सकता है, बट ये देखिए। और इसी के पीछे जो है उनकी अम्मी जो है उनकी कब्र है, यह है लतीफ़ फ़ातिमा की कब्र, जो Shahrukh khan साहब की अम्मी थी, जो शाहरुख भाई की अम्मी थी लतीफ़ फ़ातिमा, उनकी कब्र ये है यहाँ पर आप देख सकते हो, लतीफ़ फ़ातिमा रोज़ा मीर ताज मोहम्मद ख़ान, यानी कि मीर ताज मोहम्मद ख़ान जो कि Shahrukh khan के अब्बू का नाम है। और ये आते हैं तो शाहरुख भाई जब भी यहाँ पर आते हैं दिल्ली में या उनको टाइम मिलता है तो वो अपने अब्बू और अम्मी की कब्र पर होकर के जाते हैं, लेकिन वो जो है यहाँ पर मोस्टली जो है रात के टाइम में आते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा, जब आप किसी भी कब्रिस्तान के अंदर आते हो ना तो दोस्तों एक अलग ही कैफियत होती है। बंदा यहाँ पर आकर के जो है ना सोचने लगता है कि ये तो ज़िंदगी जो है एक सफ़र है और आखिरी जो मंजिल है हमारी वो यही है। यहीं पर जो है हमें, चाहे वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी हो, अगर वो मुस्लिम है तो वो दफन हो जाएगा, ईसाई है तो वो दफन हो जाएगा, अगर हिंदू है तो उसको जला दिया जाएगा, अगर सिख है तो उसको जला दिया जाएगा। लेकिन बहरहाल इस दुनिया से जो है एक दिन सभी को जाना है।
कुरान पाक में अल्लाह ताला फ़रमाता है कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, यानी कि हर जानदार को जो है मौत का मज़ा चखना है। तो अभी जो है ना मैं आपको एक कब्र और दिखाता हूँ, देखिए मैं नाम नहीं बताऊँगा आपको, कब्र के पास चल कर के दिखाता हूँ वो किसकी कब्र है। बहुत ही फेमस शख्सियत है वो भी, उनको भी सभी लोग जानते हैं, बिहार के हैं। बाकी अभी मैं जो है कब्र के पास जाता हूँ और आपको वहीं पर बताता हूँ किसकी कब्र है। वो आप सामने देख रहे हो ना, वो जो बनी है वही है, अभी नाम मैं आपको वहीं पर बताऊँगा। तो दोस्तों ये कब्र है बिहार के एमपी शहाबुद्दीन साहब की कब्र। ये यहाँ पर आप लिखा हुआ देख सकते हो, डॉक्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन साहिब, ये आप लिखा हुआ देख सकते हो। और इन आपको पता ही होगा ये जो है बिहार के एमपी थे, कोविड के दौरान जो है इनका इंतकाल हो गया था। और इनका जन्म जो है 10 मई उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था और इनकी डेथ जो है 1 मई 2021 को हुई है। और दिल्ली में जो है इनका इंतकाल हुआ था, तो इसी कब्रिस्तान में जो है इनको दफन कर दिया गया था। तो ये कब्र है पूरी पक्की बना रखी है यहाँ पर, बड़ी आलीशान कब्र बना रखी है। लोगों की सोच है बाकी अपनी अपनी पहचान के लिए। तो ये है बिहार के एम पी शहाबुद्दीन साहब की कब्र। अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। ये आप देख सकते हो जो कि बड़ी इन्होंने आलीशान कब्र बना रखी है। कोविड के दौरान जो है इनका इंतकाल हो गया था। और ये जो जितना भी इधर का एरिया देख रहे हो ना आप, ये सारा का सारा जो है ना कोविड के कोविड वाला ही है। यहाँ पर जितने भी कब्रें हैं वो सारी की सारी जो है कोविड में बनाई गई हैं। सो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ कब्रिस्तान से बाहर और यकीन मानिए मैं यहाँ पर आकर के जो है ना इमोशनल हो गया था पूरा। आ, बहुत सारी बातें मन में आती हैं। खैर मैंने आपको दिखाई शाहरुख भाई के वालिद मीर ताज मोहम्मद ख़ान साहब की कब्र, उनकी वालिदा की कब्र और बिहार के एमपी शहाबुद्दीन साहब की कब्र। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो मेरे पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लेना और यूट्यूब पर जाकर के मेरे चैनल वसीम अकरम को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो आगे मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, फिर किसी नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।